Hello friends, welcome to my channel Z.A garden. और फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? और क्या हो रहा है आजकल आपकी गार्डनिंग में फ्रेंड्स? फ्रेंड्स, एक छोटा सा वीडियो लेकर आई हूँ आपके साथ, तो प्लीज़ बने रहिए शुरू से आखिर तक हमारे साथ हमारे वीडियो में। और जो मैं आपको दिखाऊंगी उसको कंप्लीट तौर पे आपको देखना है, और अगर आप सीखना चाहते हैं तो आपको आपको सीखना भी है। तो फ्रेंड्स देखिए, कुछ प्लांट्स हैं। कुछ टाइम पहले मैंने ये पीस लिली का प्लांट है और एक मनी प्लांट है, marble pothos, marble queen pothos जो होता है वो है, वाइट वाइट पत्तियों वाला जो होता है, वो दो प्लांट मैंने लिए थे। काफ़ी टाइम से ये repotting के लिए रखे हैं, मैं repotting कर नहीं पाई इनकी, लेकिन अब इनको आज Repot करने जा रही हूँ। एक repotting वीडियो है, प्लीज़ आप लोग सभी लोग साथ में बने रहिए और शुरू से आखिर तक देखिए। और आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने इसके लिए ये दो पॉट लिए हैं, ये प्लास्टिक के पॉट हैं, थोड़े से बड़े पॉट हैं क्योंकि ये बहुत छोटे छोटे पॉट में लगे हुए हैं और बहुत छोटे पॉट में जो है कोई भी प्लांट अच्छा सर्वाइव नहीं करता है। कुछ ही प्लांट ऐसे होते हैं जो छोटे होते हैं, जिनकी रूट्स छोटी होती हैं, वो छोटे पॉट में अच्छी तरीके से सर्वाइव करते हैं। लेकिन ये ऐसे प्लांट हैं, ये जो है रूट से बढ़ते हैं बहुत ज़्यादा और बहुत सारे प्लांट इसमें बन जाते हैं। देखिए इसके लिए मैंने ये सॉइल मिक्सचर लिया है, आप लोगों को दिखा रही है। ये वर्मी कंपोस्ट है और धान की भूसी है, और ये देखिए थोड़ी सी नीम कली मैंने ली है और कुछ मैंने ली है इसमें गार्डन सॉइल जो थोड़ी सी सैंडी टाइप की है, सैंड सैंड मिक्स है इसमें। और ये लिया है मैंने कोकोपीट और थोड़ा सा मैंने लिया है फंगिसाइड पाउडर। इन सभी चीज़ों को मिला के एक बहुत अच्छी, बहुत वेल ड्रेन सॉइल इसके लिए तैयार कर रही हूँ, क्योंकि पीस लिली है या मनी प्लांट वगैरह है, इसके लिए कोई भी ठोस मिट्टी नहीं चाहिए होती है। इसके लिए कोई ऐसा सॉइल मिक्सचर चाहिए होता है जो जिसमें पानी रुके ना और नमी भी बनी रहे। तो ये कोकोपीट वगैरह ऐसी चीज़ होते हैं जिनसे इसमें नमी भी बनी रहती है और पानी भी रुकता नहीं है, एक्स्ट्रा वाटर सब जो है निकल जाता है। तो इस टाइप की मिट्टी, वेल ड्रेन सॉइल हम लोगों को अपने इस टाइप के इंडोर प्लांट्स के लिए तैयार करना होती है। तो ये देखिए मैंने दो पॉट लिए हैं इसके लिए। ये देखिए ये एक पॉट है, देखिए फ्रेंड ये पॉट मेरा गिर गया था, गिरने से ये टूट गया था। आंधी आई थी हमारे यहाँ तो ये पॉट गिर गया था, इसमें एक प्लांट लगा था वो भी ख़राब हो गया था कोलियस का। तो देखिए इसको मैंने ये रूट ली, सॉरी ये रोप ली है मैंने, ये रस्सी ली है मैंने, नारियल की जो रस्सी होती है वो है ये ये लिए मैंने, इससे मैं इसको बांधूंगी। पहले इसको मैं किसी चिपकाने वाली चीज़ से चिपकाऊंगी, प्लास्टिक है ये चिपक जाएगा, फेविक्विक वगैरह से इसको चिपका दूंगी थोड़ा। ये देखिए ये फेविक्विक है, इससे मैं इसको चिपका दूंगी आज, ये चिपक जाएगा ऐसे। और चिपकाने के बाद इसको और मजबूती देने के लिए मैं ये जूट की जो रोप है इससे मैं इसको अच्छी तरीके से बांध दूंगी ताकि ये देखने में भी खूबसूरत लगे और ये मजबूत भी हो जाए, ये खुले ना यहाँ पर से, और पानी जो है वो ऊपर से बह ना जाए, पानी सिर्फ नीचे से निकले ताकि पानी जड़ों तक पहुँच के एक्स्ट्रा वाटर जो भी है वो रिमूव हो जाए इसमें से। ये देखिए इस तरह से मैंने जो है इसको चिपका दिया है फेविक्विक से। ये देखिए आप लोग देख सकते हैं पूरा पॉट जो है बहुत अच्छी तरीके से चिपक गया है ये। लेकिन ये ऐसा नहीं है कि हमेशा चिपका रहेगा, ये पानी वगैरह पड़ेगा तो ये छूट भी सकता है।
तो इसीलिए फ्रेंड्स मैं इस पॉट को जो है जूट रोप से बांधने वाली हूँ। इसको अच्छी तरीके से लपेट के मैं चिपका कर इसको पहले फेविक्विक से रस्सी को थोड़ा सा इसका सिरा जो है वो चिपका लूँगी सही से और उसके बाद मैं इसको लपेट के बीच बीच इसको चिपकाती रहूँगी तो ये मज़बूत हो जाएगा। फिर ये छूटेगा नहीं, जल्दी सूख जाएगा तो ये अच्छी तरीके से इसको पकड़ लेगा और मज़बूत हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से मैंने रस्सी को लपेट लिया है अच्छी तरीके से और ये काफ़ी मज़बूत हो गया है पॉट। अब इसका पानी भी साइड से नहीं निकलेगा, जो भी पानी निकलेगा वो नीचे ड्रेनेज होल जो है उसी से निकलेगा फ्रेंड। ये देखिए काफ़ी मजबूती आ गई है इसमें। अब इसमें मैं अपना एक प्लांट Repot करने वाली हूँ। तो देखिए फ्रेंड इसमें कौन सा पॉट लगा, प्लांट लगाती हूँ। ये देखिए दोनों प्लांटर मैंने तैयार कर लिए हैं। ड्रेनेज होल पर मैंने गुट्टियाँ रख के जो है इसको कवर कर दिया है और बहुत सारी गुट्टियों को डाल दिया है। छोटी छोटी सी ईंट के टुकड़े हैं और गिट्टियाँ हैं, उनको सबको मैंने इसमें भर दिया है ताकि होल जो है बंद ना हो और मिट्टी से होल बंद हो जाते हैं ना तो फिर बाहर पानी नहीं निकल पाता है और पानी प्लांट्स में खड़ा रहता है तो हमारे प्लांट जो हैं गल जाते हैं, जड़ें गल जाती हैं और रूट रॉट का शिकार होकर हमारे प्लांट ख़राब हो जाते हैं। ये देखिए आप लोग जो है सॉइल मिक्सचर भी देख सकते हैं कितना भुरभुरी टाइप की मिट्टी मैंने बनाई है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रुकेगा क्योंकि पीस लिली है या मनी प्लांट है, कोई भी वैरायटी का है, इसमें जो है मिट्टी हमेशा इसी टाइप की बनाना चाहिए कि पानी बिल्कुल रुके ना और इसकी जड़ों को फैलने में मदद मिले। ऐसी मिट्टी हो, टाइट मिट्टी ना हो जिससे इसकी जड़ें ख़राब हो जाएं और अंदर नीचे तक फैल ना पाएँ। इसके लिए बहुत सॉफ्ट और अच्छी मिट्टी बनाना पड़ती है इन प्लांट्स के लिए। तो ये देखिए दोनों पॉट को मैं तैयार कर रही हूँ, साथ साथ में थोड़ी थोड़ी मिट्टी डाल के फिल करके इनको रख लूँगी और इसके बाद मैं अपने प्लांट को इसमें लगाऊँगी। तो ये देखिए फ्रेंड ये हमारे पीस लिली का प्लांट है, इसको ही मैं पहले सोच रही हूँ लगा दूँ। इसको निकाल के देखिए आप लोग देख सकते हैं अच्छा खासा हेल्दी और बड़ा सा प्लांट है ये प्लांट है और पॉट कितना बड़ा है देखिए, बहुत छोटा सा पॉट है। इतने छोटे पॉट में ये पौधा काफ़ी लंबे टाइम तक नहीं चल सकता। फ़िलहाल तो ये चल रहा है, लेकिन अगर हम चाहेंगे बहुत लंबे टाइम तक ये हमारा प्लांट अच्छा सर्वाइव करे अच्छी तरीके से तो नहीं चलेगा ये। तो इसको थोड़े से बड़े पॉट में लगा देंगे तो इसकी जड़ें भी फैलेंगी और ये जो है पॉट जो है प्लांट जो है हमारे दोनों बहुत अच्छी तरीके से चलेंगे। तो देखिए फ्रेंड इन दोनों पॉट को मैंने जो प्लांट को मैंने लगा दिया है इन पॉट्स में, दोनों लग गए हैं। थोड़ी सी क्लिप बीच की मिस हो गई थी फ्रेंड, आप लोग इसको इग्नोर करें। और ये देखिए एक छोटा सा ये मेरा प्लांट था स्पाइडर का, इसको भी एक प्लास्टिक के डिब्बे में लगा हुआ था, ये भी अच्छा ग्रोथ नहीं कर रहा था। तो देखिए इसमें छोटे से पॉट में मैंने ये मेरा छोटा सा डीआईवाई पॉट है इसमें लगा दिया है। और कुछ और बेबी प्लांट निकाल के मैंने ये एक डिब्बा डिब्बे को काट के प्लांटर बनाया था उसमें लगा दिया है। और रूट डिवीज़न करके ये देखिए दो मैंने प्लांट छोटे छोटे, एक मनी प्लांट और एक पीस लिली का प्लांट निकाल के जो पॉट खाली हुए थे उसमें लगा दिए हैं फ्रेंड। तो ये दोनों में से एक एक प्लांट और तैयार हो गया है और ये भी हमारे अच्छे प्लांट तैयार हो जाएंगे फ्रेंड। और ये छोटे छोटे पॉट में लग के अच्छा सर्वाइव करेंगे, क्योंकि ये छोटे हैं प्लांट, तो इसलिए इसमें ये लगे रहेंगे। और जो बड़े थे वो मैंने बड़े पॉट में लगा दिए हैं। आप लोग देख सकते हैं कितनी अच्छी ग्रोथ है पहले से ही इन प्लांट की, और ये थोड़े से बड़े प्लांटर में लग के बहुत अच्छी ग्रोथ करेंगे। तो देखिए फ्रेंड, इस तरह से जो है हमें अपने प्लांट्स की धुलाई कर देना है। पत्तों पे धूल वगैरह जम जाती है, उसको हटा देना है। और इससे मैं स्प्रेयर से सिर्फ पत्तों की ही धुलाई करूँगी और बाद में पानी में जो है मग से डाल दूँगी। मग से पानी धीरे से बिल्कुल हाथ नीचे करके डालना है, क्योंकि अभी Repot करें हैं तो मिट्टी जो है बह जाती है, इधर उधर हो जाती है, तो इसलिए ऊपर से खड़े होकर पानी नहीं डालना है, बिल्कुल हाथ नीचे टच करके पानी आहिस्ता से डालना होता है। पहला, पहली वाटरिंग बहुत अच्छी तरीके से करना है ताकि ये पानी जो है ऊपर से नीचे से निकल जाए, ऊपर से डले और नीचे से निकल जाए। पहली वाटरिंग हमेशा बहुत अच्छे ढंग से करना चाहिए, क्योंकि जड़ों तक पानी पहुंचना भी बहुत ज़रूरी होता है और पानी को नीचे से ड्रेनेज होल से निकलना भी बहुत ज़रूरी होता है। अगर पहली बार में ही नहीं निकलेगा तो फिर मिट्टी जम भी सकती है और छेद बंद भी हो सकते हैं। तो इसलिए अच्छी तरीके से वाटरिंग करें, फुल वाटरिंग करें खूब सही से, ताकि पानी नीचे ड्रेनेज होल से निकल जाए फ्रेंड। और ये देखिए हमारे इतने प्लांट लग के तैयार हो गए हैं, Repot हो गए हैं, बहुत आसानी के साथ Repot हो गए हैं। और अभी मौसम बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, गर्मी तो पड़ रही है, अभी repotting हो सकती है। मजबूरी अगर कोई है तो इस टाइम पर आप लोग repotting कर सकते हैं, लेकिन अभी इग्नोर करें Repot करने से प्लांट को। और आप जो हैं प्लांट की कोई भी प्लांट अगर ख़रीदें उसकी repotting आप बरसात में ही करें फिर, या अभी तो कर सकते हैं, इस मंथ में तो कर सकते हैं। तो फ्रेंड, आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching friends.